नमस्कार, बनस्पतियों में कितने बीज हैं और ऐसे बीज हैं जो आपको काफी शक्ति प्रदान करते हैं, काफी न्यूट्रिशन प्रदान करते हैं, आज मैं आपको ऐसे पांच बीज के बारे में बताऊंगी, जो आपके पेट के लिए, आंतों के लिए बहुत ही लाबदा यह बीज ना केवल आपके पांचन को बहतर बनाएंगे बलकि आपके सबग्रस वास्ते में भी सुधार करेंगे तो अब हम देखेंगे कि पांच बीज कौन से हैं और आप अपने भोजन में इसे कैसे शामिल कर सकते हैं यह बीज है एक टेबल स्पून सौंफ एक टेबल स्प चीया सीड, एक टेबल स्पून पिसा हुआ फ्लेक सीड, एक टेबल स्पून अजवाइन और एक टेबल स्पून जीरा आप एक ड्राय पैंड ले ले इसे मीडियम या हाई स्पीड पर गरम करें फिर इसमें जीरा अजवाईन और सौंफ डाल कर भुने आप इनने तब तक जब तक इनकी खुश्बू ना आए, थोड़ा ध्यान देना होगा, धीरे-धीरे करना है, जिससे वो जले नहीं, फिर आप एक बोल में, ये सारे सीड्स, और चिया सीड्स, फ्लेक्स सीड्स, सब डाल के अच्छी तरह मिला ले, ये देखें कि ये सारे बीज एक दूसरे से अ एक टेबल स्पून खा सकते हैं, आप इसे सूप, सैलेड, दही, करी, फलों के उपर डाल कर खा सकते हैं, अभी मैं आपको इन सब बीजों के फायदे बताऊंगी, सौफ में एनेथाल नाम का कमपाउंड होता है, जो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक को शान्त करता है, ऐ इंटिया सीड्स में सॉल्यूबल और इंसॉल्यूबल फाइबर दोनों होते हैं, जो कब्स को कम करते हैं, इन में ओमेगा-3 फैटी असेड होते हैं, जिन में एंटी इंफलेमेटरी गुन होते हैं, फ्लेक्स सीड में एलफा लैनॉलिक असेड होता है, जिसमें ओमेगा-3 acid ये digestion में काफी मदद करता है, आजवाइन में thymol हो होता है, जो indigestion, gas और bloating को कम करताई, ये antimicrobial होते हैं, जो digestive tract में हानिकारक bacteria से लड़ते हैं, जीरा में essential oils होते हैं, जो digestive enzymes को बढ़ाने में मदद करता है, ये antioxidant से भर फूर होते हैं, और शरीर की सूजन को कम करते हैं तो आप ये जान ही गए होंगे कि किस तरह ये चोटे-चोटे बीज लाबकारक है इन सभी चीजों को आपके रोजबर्रा के भोजन में शामिल करें और अपने स्वास्त को सही रखें क्योंकि पाचन शक्ति अगर सही है तो पूरा शरीर अच्छी उर्जा से भर जाएगा और जीवन का आनन ले पाओगे शुबा मस्तू नमस्कार